अब आप लोग सावधान हो जाएं, मैं कौन, मेरा कौन, इन दोनों प्रश्णों का समाधान किया जा रहा है। कोई पूछ सकता है क्यों, वोई भी कार्ज किसी कारण से हुआ करता है। कारणे न बिनाकार्जम न कदाचन विद्यते बेद कह रहा है। योग शिखो पनिशत एक सैंतिस। त्रपाज विभूत नारायनों पनिशत में भी आठमे अध्याय का पहला मंत्र है। कारणे न बिनाकार्जम नो देती। बिना कारण के कोई कार्ज नहीं होता। आप यहां क्यों आये हैं कारण है। ना से कहीं जाएंगे क्यों कारण है। अरे आख बंद किया क्यों कारण है। सांस लिया क्यों कारण है। सरबत्र कारण से कार्ज होता है। हां। ठीक प्रस्न है। हमको क्या अवश्यक्ता पड़ गई। मैं कौन मेरा कौन इन दो प्रश्नों के हल करने की। हां। इसका दो उत्तर है। हमारे यहां के जितने भी सिद्धान्त हैं संपूर्ण बिश्व में। वे दो वाक्यों में बोले जा सकते हैं। क्या वास्तविक दुख निबृत्ति के लिए अथवा वास्तविक सुख प्राप्ति के लिए। हम सब दुखी हैं। इसके विपरीत सुख चाहते हैं। हम सब अशांत हैं। इसके विपरीत शांती चाहते हैं। हम सब मरण शील हैं। इसके अतिरिक्त अमरत्व चाहते हैं। हम सब अलपग्य हैं। इसके अतिरिक्त पूर्ण घ्यानी बनना चाहते हैं। अर्थात हम सर्वथा अपूर्ण हैं। पूर्ण बनना चाहते हैं। प्रत्यक सब्जेक्ट में, इसलिए इन दोनों प्रष्णों को हल करना आवच्यक है, तदर्थ, प्रत्यक्ष प्रमाण, अनुमान प्रमाण, आज से भी सम्झाया गया मैं कौन हूँ, लेकिन ये मैं नाम का तत्व ऐसा तत्व है, जो प्रत्यक्ष या अनुमान प्रमाण से बोध गम में नहीं कराया जा सकता, अत्यो, शब्द प्रमाण का अवलम मिलिया गया